हेलो फ्रेंद्स वेल्कम टू मैं चानल एक्टिलेंट कोचिंग आज चाप्टर फाइफ शुरू करेंगे वर्क एन और्गनाइजेशन साइकॉलोजी इसमें यह देखेंगे कि और्गनाइजेशन में साइकॉलोजिस्ट की क्या जलोत होती है उसका क्या रोल होता है कंपनीज में जैसे अलग अलग कंपनीज में हचा डिपार्टमेंट के साथ साइकॉलोजिस्ट भी काम करते हैं तो उनका क्या रोल होता है तो सबसे पहले यहां पर शुरू करेंगे परस्नल सेलेक्शन से परस्नल सेलेक्शन मतलब इंटर्व्यूज वगहरा करते हैं हम लोग कांडि स Some dog should be suitable ऑना जी जूब प्रोफाइल के लिए जिसके लिए सबस्क्राइब परस्नल मिलन क्या करते हैं किस किस क्राइटीरिया के बेस पे हम उस परस्न को सब्क्राइव करेंगे केंटीडेट को सब्क्राइब उस जॉब के लिए और उसके दो आउटकम हो सकते हैं अगर तो एक performer person है जो मतलब उसके उनकी criteria में fit बैठ रहा है उसको reject कर दिया तो एक तरीके से उन्होंने अपने opportunity मिस कर दिये अच्छे employee को रखने की और अगर उसको select कर लिया तो मतलब उनका selection है वो एकदम सही है दूसरा outcome यह हो सकता है कि उन्होंने किसी non performer को select कर लिया जो कि एक wrong decision है और अगर उसको reject कर रहा है तो वो correct decision है तो यहां पर mainly हमने यह ध्यान रखना होता है कि हम एक performer को select करें और non performer को select ना करें selection criteria के according और उसकी ability के according जो candidate की ability है यहां पर जो main work होता है psychologist का वो यह होता है कि वो correct selection को maximize करें मतलब maximize correct selection and minimize wrong selection मतलब wrong selection को minimize करें इसके steps क्या होते हैं सबसे पहले हम job analysis करते हैं अब जैसे psychologist है उसको अगर HR वाले बोलते हैं कि हमारे company में यह job है और यह vacancy है और हमें इसके लिए कुछ candidates चाहिए तो आप इसका selection criteria के base पे कैसे select करोगे तो उसके लिए psychologist को पहले job analysis खुद भी करना पड़ता है कि क्या specifications है job की उसमें क्या क्या करना पड़ेगा candidate को उसमें उसको किस तरह की knowledge होनी चाहिए किस तरह की skills होनी चाहिए तो जो psychologist है वो job analysis करेगा कैसे करेगा वो जो existing employees है जो already उस चीज के ओपर काम कर रहे हैं जैसे मालो marketing के department में अगर वो है vacancy निकली है तो psychologist marketing department में जाएगा जहाँ पर already कुछ employees काम कर रहे होंगे उनका interview लेगा उनसे पूछेगा कि वो किस तरीके की skill required होती है marketing की job के लिए observation करेगा वहां पे जो बैठे लोगों की observation करेगा उनके behavior की देखने के लिए कि अगर कोई आने वाला employee है जिसको यह select करेंगे उनकी अंदर किस टाइब का behavior होना चाहिए प्लस जो पुराने employees हैं जो already काम कर रहे हैं या छोड़के जा चुके उनके bio data को भी analyze करेगा कि उनके bio data में या उनके cv में ऐसा क्या था जिस वजह से उनको select किया गया था तो क्या background होना चाहिए candidate का और क्या सब skills और knowledge उसको होनी चाहिए ये सारी चीज़े psychologist को पहले तो पता होनी चाहिए फिर उसके बाद psychologist study the amount of group activity that the task involved अब इसमें एक चीज़ और है कि psychologist को ये भी ध्यान में रखना होता है कि task में अगर कोई group activity हो रही है या ऐसा कोई task है जिसमे जो candidate है उसके interpersonal skills अच्छे होने चाहिए तो psychologist को उसकी personality की assessment भी करनी पड़ेगी candidate की मतलब उसके interpersonal skills कैसे है उसका teamwork कैसा है क्या वो team में काम कर लेगा उसकी emotional intelligence कितनी है emotional intelligence का मतलब कि क्या वो दूसरों के साथ sympathize कर पाएगा क्या वो दूसरों की problem को समझ लेगा क्या वो group में काम करते time healthy competition होगा कि वो negative हो जाएगा jealousy हो जाएगी और वो सब शुरू हो जाएगा तो psychologist को ये भी देखना पड़ता है कि अगर कोई ऐसी job है जिसमें वो अकेला नहीं कर रहा है उसमें पूरी team involved है तो उस candidate के interpersonal skills भी assess करने जरूरी है यहां पर फरहम बोलते हैं कि job analysis करने के बाद psychologist को ये पता चल जाता है कि minimum professional knowledge कितनी होने चाहिए basic skills क्या होने चाहिए और personality कैसी होने चाहिए ये तीन चीज़ों का पता चल जाता है तो जब भी हम job analysis करते हैं उसके लिए अपने further जो इंटर्व्यूज लेने वाले candidates के उसकी job analysis करते हैं तो उसे हमें या idea लग जाता है कि उस candidate के अंदर basic knowledge कितनी होनी चाहिए अगर वो इस job को करेगा उसके skills कितने होने चाहिए और उसका attitude किस टाइप का होना चाहिए second job analysis के बाद आते selection criteria set करना selection criteria में क्या होते selection criteria यह होता है कि जो तीन चीज़े हमें पता चलिए उपर knowledge skill और attitude basic क्या चाहिए उसी को हम एक selection criteria मांग लेते हैं कि उस particular knowledge में उसको basic knowledge इतनी होनी चाहिए skills यह वाले होने चाहिए attitude इस तरह का होना चाहिए उन तीनों के base पे हम एक selection criteria बना लेते हैं जो जिससे हमें right candidate का पता सकता है थर्ड चीज होती है selection of instrument मतलब कि हमने कैसे उसका टेस्ट लेना है कैसे assessment करनी है कैसे interview लेना है हमने कौन सा instrument use करना उसके लिए उसकी knowledge को जानने के लिए हम कैसे करेंगे interview लेंगे कि हम उससे questionnaire लेंगे बरवाएंगे यह हम उसका return लेंगे verbal test लेंगे किस तरह कर तो skill attitude इन सब चीजों के लिए अलग-अलग instruments यह होते हैं जैसे application blank जो है और psychometric test है interview है aptitude test यह सारी चीज़े यूज करी जाती है companies में और लेकिन HR department इन सब चीजों में इतना ज़दा apt नहीं होता है इसके लिए उनको psychologist की ज़रोत परती है इस तरह के test बनाने के लिए तो HR के स साथ मिलके psychologist यह सारी चीजों की तयारी करता है major challenge यहां पर क्या होता है कि हम सही instrument select करें क्योंकि कुछ-कुछ instrument जो होते हैं वह बहुत instrument मतलब यहां पर tools की बात हो रही है जैसे psychology में tools नहीं बोलते हैं तो कुछ-कुछ tools ऐसे होते हैं जो बड़ी subjective होते हैं मालो आपने interview रख तरीका नहीं माना जाता है किसी के selection करने का को दिख रहा है कि 70 लोग ऐसे हैं जो eligible लग रहे हैं बाकी 30 लोग की जो है eligibility नहीं है तो filter out कर लेते हो आप इस तरीके से क्या होता है initial screening हो जाती है application बनने से और candidates को फिर तभी बुलाया जाता है जो eligible होते हैं उस time पर job करने के लिए और उनके उपर ही selection instrument यूस किया जाते है म फिर आता है next human resource development and training अभी तो जो हम पढ़ रहे थे वो personal selection के steps है कि हम personal selection में क्या करते हैं फिर training भी होती है जैसे आपने देखा है companies में employees की training भी होती है महाँ पर जो already employee काम कर रहे हैं उनको भी training दी जाती है जो नहीं आते हैं उनको भी training दी जाती है सबको training मिलती है महाँ पर कुछ ना कुछ update हो रहा होता है नहीं नहीं technology आ रही होती है तो कुछ ना कुछ training देते रहते हैं प्रतीक ने यहाँ पे define किया है HRD को as a new systematic approach to proactively deal with issues related to individual employees, teams, organizations and movement to develop organization capability to manage change and challenge मतलब कि यह बोल रहे है कि HRD का क्याम क्या है एक systematic approach बनाना है proactively जिससे वो individual employees को या उनकी teams को या पूरी organizations को develop कर सके उनकी capabilities को develop कर सके ताकि वो change या challenge को manage कर पाए तो इसलिए training भी एक बहुत important part हो जाता है HRD का human resource department का अब इसी context में प्रतीक ने यहाँ पे जो छे system से पहले छे units बताए है कि अगर हम six units human units देखें तो कौन-कौन से होते हैं किसी भी organization में एक तो individual employee होता है एक होता है उसका role क्या है फिर आजाता है diet मतलब एक employee और उसके उपर जो superior है फिर आती है teams inter teams मतलब आपस में teams का क्या relation है क्या communication है और पूरी organization आ जाती है तो यह छे human units है और छे HRD systems भी है HRD systems छे क्या है एक appraisal system है जिनका काम होता है appraisal वगेरा देखना एक career system है एक training है एक work है एक culture है एक self renewal system है तो यह छे human units हो गए और छे systems हो गए तो यह six by six का matrix बनता है total जो हमारी training में यूज होता है अब इंडिया में जैसे यह कह रहे है कि human resource department जो है इंडिया में किस सरीके से काम करता है इंडिया में जो appraisal system या जो भी HRD के functions है उसको इन्होंने प्रतीक वाले matrix के through समझाय हुआ है जैसे यहां पर इन्होंने यह matrix दिया हुआ है यह six by six का matrix ह जिसमें यहां सारे human units है और यहां सारे systems है and six systems that influence human units he presents HRD matrix is six into six का matrix है this HRD matrix can be represented in the figure यह यहां पर इन्होंने represent किया हुआ है the definition represents us with a framework within which we can assess HRD in India तो यह इन्होंने इंडियन HRD system को एक figure बना के आपको समझाय हुआ है जिसके बारे में यहां discuss कर रहे है human units में जैसे सबसे पहले आ जाते है individual employees individual employees क्या है जो most basic unit होती है organization की एक-एक person जो उसमें काम कर रहे है एक-एक employee जिसकी अपनी खुद की एक importance है उनकी खुद की self management, competence building और advancement यह एक responsibility होती है HRD department की human resource department की कैसे competence build किया जाए लोगों के अंदर उनके professional skills को enhance किया जाए उनको self manage करना सिखाया जाए और उनकी अपनी advancement हो सासाथ वो ही चीज उनको help करे अपने profession में अच्छा करने के लिए तो कैसे वो अपने लिए self realistic goals रखे और अपनी performance के ओपर जादा ध्यान दे advancement मतलब अपने career prospects के बारे में आगे सोचते रहे कि कैसे वो आगे अपने अपनी company में ही कैसे अपना further career को देखते हैं second unit आजाती है role role में मतलब की जैसे company में जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनका अपना अपना एक role अपना एक status है सुपीरियर्ज है, colleagues हैं, subordinates हैं जो एक दूसरे से बात करते हैं अब इन सब की अपने अपनी expectations है expectation मतलब की जैसे superior है तो उससे आप कुछ और expect करते हो आपका subordinate है तो उससे आप कुछ और expect करते हो इससे क्या पता चलता है? उसका रोल पता चलता है कि superior का रोल क्या है? उससे जो आप expect कर रहे हो वही उसका रोल है तो ये रोल आपके status को आपके जो भी expectations है उसको बताता है आपका रोल क्या है और this is an important unit if the role is neglected अगर ये role neglect हो जाए कई बार तो situation confusing हो जाती है मतलब कि आपसे कुछ और expect किया जा रहे हो और आप वो चीज नहीं कर रहे हो HR आपको उस चीज में नहीं skill कर रही है, train कर रही है तो फिर confusion create होती है तो इसलिए role develop करना भी बहुत ज़रूरी है तो ये तीन main concerns है, role correlated, role को लेके अगर HR department अगर concern है के role के लिए कैसे develop किया जाए तो उसमें तीन चीज़ों को उनको देखना पड़ेगा एक तो optimum stress होना चाहिए, autonomy होनी चाहिए, linkages होने चाहिए optimum stress क्यों? क्योंकि जादा high stress होगा या जादा low होगा तो performance चीक नहीं आएगी autonomy क्यों चाहिए? क्योंकि autonomy होगी तभी हम अपना role creatively निभा पाएंगे और effectively अगर बिल्कुल autonomy मिलेगी नहीं तो कोई भी person अपने highest potential तक performing कर पाएगा linkage इस किसमें चाहिए हमें सारे roles में आपस में जितने भी रोल्स है उनकी आपस में linkage होनी चाहिए connectivity होनी चाहिए इससे proper organizational goals को हम fulfill कर सकते हैं तीसरा unit आता है diet प्रोफेसर प्रतीक डिफाइंस dietic group as an employee and his superior तो dietic group में कौन आ जाता है उसका एक employee और उसका superior आ जाता है तो जितना जादा diet strong होगा उतना जादा organization को benefit होगा superior और उसकी employee का अगर relation अच्छा होगा तो उसमें organization की भी advancement होगी और उन दोनों की भी होगी इसके लिए दोनों के बीच में trust होना चाहिए दोनों के बीच में mutuality होनी चाहिए और दोनों के बीच में clear communication होनी चाहिए आपस में ट्रस्ट होना जरूरी है स्मूद वरकिंग के लिए मुच्वालिटी मतलब एक दुसरे की हेल्प करना और कम्मुनिकेशन क्लियर मिस कम्मुनिकेशन नहीं होनी चीए दोनों लोगों के बीच में चौती चीज़ आती है टीम्स टीम्स डायट में क्या होते हैं दो लोग होते हैं लेकिन हमने देखा है कंपनीज में टीम्स होती है तो अगर कोई सॉफ्ट्वेर कंपनी जो है सॉफ्ट्वेर कंपनी है जैसे इन्होंने एक्जामपल दिया है उनको एक कंसल्टंसी असाइमें मिला है assignment कौन manage कर रहा है project manager कर रहा है उसके अंदर software workers हैं सारे senior software workers हैं उनके अंदर 20 juniors workers हैं तो यह पूरी team बन जाती है उनकी पूरी team का common goal क्या है कि उन्हें एक consultancy assignment complete करना है तो इस तरीके से team को भी आपस में मिल जूल के काम करना होता है उनकी अंदर cohesiveness होनी चाहिए उनकी अंदर synergy होनी चाहिए इससे ही उनके गोल्स और company के गोल्स फुल्फिल होते हैं अब इसमें आगे देखते हैं next unit आ जाती है इंटर टीम मतलब आपस में team का coordination कैसा है उनके बीच में कम्मिकेशन क्लियर है के नहीं है तो आपस में जो टीम अंदर बहुत सारी जो टीम से अलग अलग company में उनके आपस में organization या उनकी आपस में communication बहुत क्लियर होनी चाहिए मिल जूल के वो काम कर पाएं फिर आता है organization itself तो मतलब सारी चीज़े मिला कि अब एक organization जो बनी है as a whole उसको अपनी growth पे focus करना जरूरी है impact पे और self-renewal पे तो growth कैसे होगी अगर motivated होंगी employees अपना काम करने के लिए वो अपना goal achieve करेंगे अपना चोटे-चोटे goals को achieve करेंगे तो organization का पूरा एक goal achieve हो पाएगा तभी organization grow करेगी उसके बाद fast changes होते रहते हैं तो उसके लिए self-renewal भी करना जरूरी है जैसे technology बहुत change हो रही है तो उसके साथ साथ अपनी company में भी advancement वगेरा लानी जरूरी है ताकि company जो है वो नई चीजों के साथ से अपने आपको adapt कर सके हैं कि आगे HRT practices in India है जो हम next video में पढ़ेंगे और यह भी हम next video में start करेंगे thanks for watching